आइए आज हम इस वीडियो में भाग के कुछ शब्द समस्याओं को हल करते हैं, जिसमें कार्यपत्रक 2 पहला प्रश्न है, 576 किताबों को डिब्बों में पैक करना है। अगर एक डिब्बे में 24 किताबें आती हैं तो कितने डिब्बों की ज़रूरत पड़ेगी। अब देखिए यहाँ पर 576 किताबों को डिब्बों में पैक करना है, है ना। अगर एक डिब्बे में कितनी किताबें आ रही हैं, 24, तो कितने डिब्बों की ज़रूरत पड़ेगी। तो देखिए 576 में 24 का भाग देना पड़ेगा आपको, तो यहाँ पर 24। अब दिक्कत यह है कि 24 बड़ी संख्या है, यदि आपको पहाड़े में प्रॉब्लम आए तो अपन पहाड़ा बना सकते हैं। देखिए 24 एकम 24, 24 दूना है ना, 2 का यहाँ गुणा कर दीजिए, 2 चौक 8 और 2 दूनी 4, 48 हो जाएगा। फिर 24 तिया है ना, तो 4 तिया 12 की 2, हासिल आया 1, 3 दूनी 6 और 1 कितना हो जाएगा 7, 72 है ना। अब यहाँ संख्या देख लीजिए आप कितनी, यहाँ 57 और कितना आ गया 72, यानी 57 से छोटी लेना है जो 24 के पहाड़े में आती है। तो क्या आता है 48, तो कितनी बार भाग जा रहा है, 2 बार, तो यहाँ पर लिखेंगे 2, यहाँ पर लिखेंगे 48 और इनको घटा दीजिए। 7 में से 8 कम नहीं होता है, उधार ले लेंगे, इधर 17 हो जाएगा, 17 में से 8 कम किया तो 9, यहाँ पर 4 बचा है ना, 4 में से 4 कम किया तो 0। अब एक एक अंक उतारते रहिए, 6 बचा 6 उतार लीजिए, है ना। अब देखिए 96 आ गए तो आगे पहाड़ा बढ़ा दीजिए आप, 24 चौक तो 4 चौक 16 की 6, हासिल आया 1, 4 दूनी 8 और 1 कितने हो गए 9, चला गया पूरा पूरा भाग। कितनी बार में गया, 4 बार में, तो यहाँ पर 4 लिखिएगा, यहाँ पर 96 0, अतः 24 डिब्बों की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। अब देखिए दूसरा, 836 लोग एक हॉल में फिल्म देख रहे हैं। अगर हॉल में सीटों की 44 कतारें हैं तो एक कतार में कितने लोग बैठे हैं, तो वही भाग देना है। तो देखिए 836 को जब आप 44 से भाग देंगे तो फिर वही प्रॉब्लम है, क्योंकि 44 बड़ी संख्या है, पहाड़े में आपको दिक्कत आ रही है, तो यहाँ पर पहाड़ा बना लीजिए ना, 44 एकम 44, 44 दूना गुणा करेंगे तो कितने आ जाएंगे 88, फिर 44 तिया। देखिए यहीं पर पता चल गया कि 88 83 से बड़ा आ गया है, तो ऐसी संख्या सोचना है जो 44 के पहाड़े में आना चाहिए और 83 से छोटी होना चाहिए। तो देखिए कितना है 44, तो एक बार जाएगा ये, फिर घटा दीजिए, यहाँ 13 हो जाएंगे, 13 में से 4 कम करोगे तो 9, यहाँ 7 बचेगा, 7 में से 4 कम किए तो 3। अब ऊपर से आपने उतारा 6, 40 यदि मान लें अपन इसको तो 9 9 9 का पहाड़ा 4 बार बोलेंगे तो 9 चौक 36 होता है, यानी कि 360 9 बार, यानी कि 9 बार इसमें भाग पूरा चला जाएगा ना, ऐसे भी आप सोच सकते हैं। तो देखिए 9 बार यदि अपन देंगे ये 9 बार, तो यहाँ 9 बार आएगा और 9 बार इनमें गुणा करेंगे तो कितनी संख्या आएगा, देखिए 9 चौक 36 की 6 हासिल आएगा 3, फिर 9 चौक 36 और 3 39, ये पूरा भाग चला गया है ना। तो क्या पूछ रहा था, एक कतार में कितने लोग बैठ सकते हैं, तो अतः एक कतार में 19 लोग बैठ सकते हैं, ठीक है। या फिर आप इसे पूरा पहाड़ा भी बना सकते हो, या फिर डायरेक्ट ऐसे इसको 40 मान लेना और 9 का पहाड़ा बोल के देख लेना ना कितनी बार जा रहा है। अब देखिए तीसरा प्रश्न, एक माली ने 458 सेब के पेड़ खरीदे, वह हर लाइन में 15 पेड़ लगाना चाहता है, वह कितनी लाइनों में पेड़ लगा पाएगा, कितने पेड़ शेष बच जाएंगे। तो फिर वही भाग देना पड़ेगा आपको, 458 में 15 का भाग देना पड़ेगा, ठीक है। तो देखिए 15 का पहाड़ा तो आपको आता होगा, 15 15 15 दून 30, 15 तिया 45, 3 बार गया, फिर ऊपर से आपने उतारा 8। अब देखिए 8 15 से छोटा है इसलिए भाग नहीं जाए जिसकी 0। तो क्या पूछा है, वह कितनी लाइनों में पेड़ लगा पाएगा, तो अतः वह 30 लाइनों में पेड़ लगा पाएगा। और क्या पूछा है, कितने पेड़ शेष बचेंगे, तो यहाँ पर कितने बचे 8, तो 8 पेड़ शेष बचेंगे। अब देखिए चौथा प्रश्न, अगर 16 लड्डू एक डिब्बे में पैक किए जा सकते हैं, यानी कि एक डिब्बे में कितने लड्डू आ रहे हैं 16, तो 144 लड्डुओं को पैक करने के लिए कितने डिब्बों की ज़रूरत पड़ेगी, तो वही 144 को 16 से भाग दे दीजिए। अब देखिए 16 का पहाड़ा ऐसे आप बना लीजिए, 16 गुणित 1, या फिर आपको याद हो तो ये 9 बार में जाता है ना भाग, 16 नमे की 144 होता है ना। पहाड़ा याद नहीं तो आप ऐसे बना लीजिएगा। तो यहाँ पर शेषफल क्या बचेगा 0 0। कितने डिब्बों की ज़रूरत पड़ेगी, तो अतः 9 डिब्बों की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। अब देखिए पांचवा प्रश्न, एक स्कूल में 26 कमरे हैं, हर कमरे में 4 पौधे हैं। देखिए किसी स्कूल में ऐसे, ये तो मैं एक कमरा बना रहा हूँ, टोटल कमरे कितने हैं 26, और हर कमरे में 4 पौधे हैं। देखिए यहाँ भी कोई एक पौधा ये, एक पौधा ऐसे ये, एक पौधा ये, एक पौधा ये, ऐसे 4 पौधे हैं ना। अगर हर पौधे को 2 कप पानी चाहिए तो सभी पौधों के लिए कितने पानी की ज़रूरत पड़ेगी। तो अब कमरे आपके पास 26, तो स्कूल में कमरे कितने हैं? 26, और हर कमरे में पौधे 4, तो कुल पौधे कितने हो जाएंगे? कुल पौधे दोनों का क्या कर दीजिए आप, गुणा कर दीजिए ना। तो 4 6 24 की 4 हासिल आएगा 2, 4 दूनी 8 और 2 कितने हो जाएंगे 10। कुल 104 पौधे हैं और पानी कितना चाहिए इनको? 2 कप, तो 2 का गुणा कर दीजिए आप, है ना। तो 2 चौक 8, 0 का 0, 2 एकम 2, 208। तो यहाँ पर लिखेगा अतः सभी पौधों के लिए कितने पानी की ज़रूरत पड़ेगी? तो अतः सभी पौधों के लिए 208 कप पानी की ज़रूरत पड़ेगी। कार्यपत्रक 3 का पहला प्रश्न, एक बड़े गत्ते के डिब्बे में साबुन की 85 टिक्कियाँ आ सकती हैं। शैली 340 टिक्कियाँ पैक करना चाहती हैं, उसे सभी टिक्कियों को पैक करने के लिए कितने डिब्बों की ज़रूरत पड़ेगी? तो देखिए 340 में 85 का भाग दे दीजिए आप। अब फिर वही दिक्कत है कि 85 का पहाड़ा है, आपको नहीं आता है, मेरे को भी नहीं आता है, तो अपन क्या करेंगे, बना लेंगे, ठीक है। तो 85 एकम 85, ऐसे देखिए संख्या यहाँ बड़ी है तो अपन लगभग इसको 80 मान लीजिए, देखिए, है ना। तो आटा पंजे कितना होता है 40, 400 ज़्यादा हो जाएगा, यानी कि ये जाएगा लगभग 4 से देके देखते हैं अपन, तो 4 से देंगे तो 4 पंजे 20 की 0, हासिल आएगा 2, 4 8 32 और 2 कितने 34। देखिए पूरा चला गया 4 बार में, है ना। तो यहाँ पर लिखिएगा 4 और यहाँ पर लिखिए कितने आए 340, पूरा चला गया इसलिए पूरा क्या हो गया 0। तो क्या पूछा था, उसे टिक्कियों के पैक करने के लिए कितने डिब्बों की जरूरत पड़ेगी? तो अतः उसे 4 डिब्बों की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। अब देखिए प्रश्न क्रमांक 2, मनप्रीत को घर बनाने के लिए 1500 सीमेंट की बोरियों की जरूरत है। एक ट्रक में एक बार में केवल 250 बोरियां ही ले जाई जा सकती हैं, तो बताएं बोरियां ढोने के लिए एक ट्रक को कितने चक्कर लगाने होंगे? देखिए ट्रक में एक बार में कितनी आ रही है 250, और लाना कितनी है 1500। तो 1500 को जब 25 से अपन भाग, सॉरी 250 से भाग देंगे तो अपने को पता चलेगा कितने चक्कर लगाने होंगे। तो देखिए अब अपने पास 250 हैं और यहाँ पर 1500, है ना। तो यहाँ पर पहाड़ा बना लीजिए आप, है ना। तो एक बार 25 का पहाड़ा तो आपको आता ही होगा, 25 चौक 100, 25 पंजे 125 और 25 छंग 150, तो 6 बार जाएगा, है ना, क्योंकि अपने पास ये 250 है तो 6 से भाग देंगे 0, 6 पंजे 30 की शून्य हासिल आएगा 3, 6 दूनी 12 और 3 कितने हो जाएंगे 1500। देखिए पूरा भाग चला गया, कितनी बार में गया, 6 बार में। तो यहाँ पर शेषफल क्या बचेगा, 0 0। तो आखिरी में लिखिएगा अतः ट्रक को 6 चक्कर लगाने होंगे, ठीक है। अब देखिए तीसरा प्रश्न, एक ड्राइवर एक चक्कर लगाने के लिए 500 रुपये लेता है, यानी कि एक चक्कर लगाता है तो कितने रुपए लेता है, 500। तो मनप्रीत को 13 चक्कर लगाने के लिए ड्राइवर को कुल कितने रुपए देने होंगे। अब देखिए यहाँ पर भाग मत दीजिएगा आप, क्योंकि देखिए एक चक्कर लगाने के कितने ले रहा है 500, दो के कितने लेगा 1000, तीन के 1500, है ना, यानी कि 13 का क्या होगा, गुणा होगा, है ना। तो 500 गुणित 13, ठीक है, 13 का गुणा कर दीजिए, 13 का 0 में करेंगे 0 0, 13 पंजे 65, ठीक है। अतः यहाँ पर लिखिएगा अतः ड्राइवर को कुल रुपए 6500 देने होंगे, ठीक है। अब देखिए चौथा प्रश्न, एक विद्यालय के कक्षा 5 में कुल 240 विद्यार्थी हैं। विद्यालय में कक्षा 5 को 4 वर्गों में बांटा गया हो तो बताएं प्रत्येक वर्ग में कितने विद्यार्थी हैं। तो देखिए यहाँ पर भाग होगा, है ना। कुल विद्यार्थी कितने हैं 240, और वर्गों में कितने बांटा है उसने, 4 वर्गों में, तो 4 का भाग दे दीजिए, है ना। तो देखिए 4 6 24, फिर ऊपर से अपने 0 उतारा, भाग नहीं जाए जिसकी 0। तो यहाँ पर लिखिएगा अतः प्रत्येक वर्ग में, क्या पूछा था, विद्यालय में कक्षा 5 को 4 वर्गों में बांटा गया तो प्रत्येक वर्ग में कितने विद्यार्थी हैं। तो यहाँ पर लिखिएगा प्रत्येक वर्ग में 60 विद्यार्थी है, है ना। अब देखिए पांचवा प्रश्न, रोहन के पास कुल 560 कंचे हैं। यदि रोहन उन कंचों को अपने 8 दोस्तों में बराबर बराबर बांटता है तो बताए प्रत्येक को कितने कंचे मिलेंगे। देखिए 8 दोस्तों को बराबर बांटता है इसलिए इसमें 8 का भाग दे दीजिए। तो 8 के पहाड़े में 56 कितनी बार में आते हैं, 8 7 56, 7 बार में आते हैं, 0 0, ऊपर से आपने 0 उतारा, भाग नहीं जाए जिसकी 0 हो जाएगी। तो क्या पूछा था, तो प्रत्येक को कितने कंचे मिलेंगे, तो अतः प्रत्येक को 70 कंचे मिले।